नमस्कार दोस्तों, WBPHARMACY YouTube channel में आप सभी का फिर से स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता है, डिप्लोमा इन Pharmacy रिगार्डिंग जितने भी सारे assignments एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो है, सब वीडियोस आपको हमारे YouTube channel WBPHARMACY पे मिल जाते हैं। जो सिलेबस है according to Pharmacy Council of India, जिसको PCI कहा जाता है, diploma in pharmacy part two second year के एक सब्जेक्ट है Pharmacology, उसका ही एक असाइनमेंट है DRUGS AVAILABLE AS PAEDIATRIC FORMULATION, जिसका असाइनमेंट का कंटेंट्स रखा गया है Abstract, Introduction, नंबर थ्री पे Paediatric Drug Development, number four पे Route of Administration, Dosage Form, Formulation, number five पे Excipients, नंबर सिक्स पे Paediatric Drug Product Design, number seven पे Conclusion एंड नंबर एट पे Reference. ये सभी पॉइंट को बारी बारी में समझाया गया है कि क्यों ये सब पॉइंट इस असाइनमेंट ज़रूरत है। अगर आपको पूछा जाए कि ये आपने पॉइंट रखे क्यों हैं, अगर आप बता नहीं सकते तो टीचर सब आप लोगों के ऊपर डाउट करेंगे कि आपने कहीं से कॉपी कर लिया। तो वीडियो पे ये पॉइंट सारे समझा गए हैं कि क्यों ज़रूरत है। पीडियाट्रिक का मतलब है छोटे-छोटे बच्चे का ड्रग्स, पीडियाट्रिक ड्रग मतलब छोटे-छोटे बच्चों का ड्रग्स। तो सारे पॉइंट इस वीडियो पे डिस्कस किए गए हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और समझने की कोशिश कीजिए, जो कि बिल्कुल फ्री है। दोस्तों, आपके पास जो असाइनमेंट का कॉपी है, कॉपी के ऊपर हेडलाइन बनाइए, DRUGS AVAILABLE AS PAEDIATRIC FORMULATION। Drug जो अवेलेबल है एज ए पीडियाट्रिक, पीडियाट्रिक मतलब बच्चों का दवाई को बताया जाता है पीडियाट्रिक, ठीक है। तो ये जो असाइनमेंट है आपको WBPHARMACY YouTube channel पे मिल जा रहे हैं। और यहाँ पे जो Abstract है नंबर वन पॉइंट पे यहाँ पे बताया गया है कि चिल्ड्रन का जो डोज होते हैं दवाइयों का, वो नॉर्मल एडल्ट पीपल से थोड़ा सा अलग होते हैं। इसका डोज, इसका Toxicity, इसका जो, आ, एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसेस सब कुछ अलग होते हैं। तो यहाँ पे Abstract पे वही लिखा गया है जो आपको यहाँ पे लिखना होगा। Abstract में जैसा है वैसा ही रखिएगा, कोई चेंजेस मत कीजिएगा। उसके बाद Introduction नंबर टू पे आ गया Introduction. Introduction पे आपको बताना है कि, कि ये दवाई जो है पीडियाट्रिक मेडिसिन्स जो है, इसको कैसे डिज़ाइन किया है, कैसे डेवलप किया गया है, इसका ड्रग, आ, जो एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसेस है, दवाई को जो बच्चे को दिया जाता है कौन से Route of Administration से दिया जाता है, इसका जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो कितना अमाउंट पे रहना चाहिए ताकि बच्चे को, बच्चे के दवाई का असर हो, यहाँ पे लिखना होगा। बच्चे का एज, बच्चे का बॉडी वेट के हिसाब से यहाँ पे ड्रग काम करता है, मतलब कि ड्रग कैसे मेटाबोलाइज करते हैं, कैसे इसका एब्जॉर्प्शन होता है, कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ये यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद दोस्तों नंबर थ्री पे Paediatric Drug Development है। आप चाहे तो कंटिन्यू पेजेस के स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Paediatric Drug Development पे यही बताया है कि डोसिंग जो एस्पेक्ट्स हैं, मतलब ह्यूमन का जो बॉडी ग्रोथ होते हैं वो कैसे होते हैं, उसके साथ साथ ये जो दवाई होते हैं वो कैसे काम करते हैं।
पी के मतलब फार्माकोकाइनेटिक हो गए, पी डी मतलब फार्माकोडायनेमिक हो गए। उसके बाद दोस्तों नंबर फोर पे आ गया Route of Administration. यहाँ पे हम Dosage Form भी बताएंगे, Formulation में भी बताएंगे। यहाँ पे जनरल कंसिडरेशन बताया है कि जो ड्रग होते हैं वो लिक्विड फॉर्म पे ज़्यादातर यूज़ होते हैं बच्चों के लिए, और छोटे-छोटे दवाई जो होते हैं सॉलिड Dosage Form और टैबलेट में भी आ सकते हैं। जैसे यहाँ पे दिखाई दे रहा है ओरल लिक्विड Formulation है, उसके बाद सॉलिड Dosage Form Formulation है जहाँ पे आ, मिनी टैबलेट्स भी आते हैं। उसके बाद ये दवाई बनाने के कौन से कौन से इक्विपमेंट्स यूज़ होते हैं वो भी यहाँ पे लिखा गया है। उसके बाद दोस्तों आ गया नंबर सी पे ओरो डिस्पर्सिबल। डिस्पर्सिबल मतलब बच्चों को दवाई मुंह पे डालने के साथ साथ ही तुरंत वो क्या होता है, डिस्पर्स हो जाते हैं। उसके बाद दोस्तों नंबर सिक्स पे आ गए Excipients. Excipients जो है ये स्पेसिफिक पर्पस के लिए होता है, जहाँ पे डाइल्यूएट या फिर प्रिजर्वेटिव या फिर कलरिंग एजेंट के लिए दिया जाता है। जैसे कि बच्चे का दवाई बीटर ना हो इसलिए क्या कहते हैं उसमें स्वीटनेस एजेंट दिया जाता है ताकि बच्चे को दवाई देने से उल्टी ना हो जाए, इसका जल्दी से जल्दी बच्चे एडमिनिस्टर कर पाए, इसलिए ये दवाई पे Excipients ऐड किया जाता है। उसके बाद दोस्तों एक्सिपिएंट लेवलिंग मतलब हर दवाई पे लेवलिंग होना चाहिए कि ये जो एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट्स होते हैं ये कितना ज़्यादा अमाउंट पे दिया गया है, कितना अमाउंट पे दिया गया है, ये यहाँ पे लिखना होना चाहिए। और डेली डोसेज कितना देना पड़ता है वो भी लेवलिंग किया हुआ रहता है। उसके बाद दोस्तों नंबर सेवन पे आ गया paediatric drug product design. Drug जो प्रोडक्ट का डिज़ाइन होता है वो कैसा होना चाहिए ताकि पेशेंट एक्सेप्टेबिलिटी करे, मतलब एक्सेप्ट करे। इस ड्रग का size, shape, colour, coating, printing कैसा है वो देख के पेशेंट लेने के लिए लेना चाहते होंगे। उसके बाद नंबर बी पे आ गए यूज़र इंस्ट्रक्शन, जहाँ पे यूज़र को पता होना चाहिए कि ये ड्रग में कितना अमाउंट का ड्रग है, किस काम के लिए ड्रग है और इसका date and expiry date, manufacture expiry date होना चाहिए। उसके बाद ब्रेकिंग आ गए, उसके बाद फीडिंग ट्यूब्स आ गए, उसके बाद एडमिनिस्ट्रेशन विथ food और ड्रिंक, मतलब ये जो दवाई है उसके साथ हम food ले सकते हैं कि नहीं, पानी के साथ या बिना पानी के। जैसे कि बच्चे का कॉफ सिरप आ गए, कॉफ सिरप लेने के बाद बच्चे को पानी नहीं दिया जाता है। अगर बच्चे पानी पी लिए तो कॉफ सिरप का जो असर होता है काम करना वो ठीक से होता नहीं है, क्योंकि म्यूकस मेम्ब्रेन पे रहना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद लास्टली आगे Conclusion. Conclusion पे अल्टीमेटली बताना होगा कि ये जो Paediatric Formulation है यू ये क्यों इतना महत्वपूर्ण है, ये आपको यहाँ पे बताना है। और लास्ट में दोस्तों आगे Reference, जो कि ये सब पूरा असाइनमेंट वो आपको कहाँ से मिल रहा है और इसका सोर्स क्या है ये आपको यहाँ पे लिखना है। तो दोस्तों धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए। अगर कोई सा भी दिक्कत आए तो आप बता सकते हैं, या फिर आपका जो ये pdf चाहिए वो वीडियो डिस्क्रिप्शन पे बिल्कुल मुफ्त में मिल रहा है, कोई भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। बस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए।